राम राम सभी दोस्तों को नमस्कार, जय हिंद जय भारत। तो आप लोग कैसे हो? मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे और अपने अपनी पढ़ाई के अंदर व्यस्त होंगे। तो अपने suchna sahayak से संबंधित एक बिग अपडेट रही है कि पदों में कितनी बढ़ोतरी हुई है, कितने पद बढ़े हैं, कट ऑफ पर फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, इसी से संबंधित आज का अपना सेशन रहने वाला है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर कीजिएगा और अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है। देखो क्या रहता है कि युवाओं को रोजगार दे रही है भाजपा सरकार। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कुशल मार्गदर्शन में राजस्थान में सूचना प्रौद्योगिकी और संचार विभाग में युवाओं के लिए रोजगार के अवसर बढ़े हैं। suchna sahayak भर्ती 2023 में अब पदों की संख्या 2730 से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है, 3415 पद कर दिए गए हैं। मतलब अगर अपने बात करें तो छह सौ पिचासी जो पद है इनकी बढ़ोतरी की जा चुकी है। 2730 पदों पर विज्ञापन आया था 2023 के अंदर, जो अब कितना हो चुका है, बढ़कर 3415 हो चुका है, 3415 पद। तो लगभग कितने पदों में बढ़ोतरी की गई है, छह सौ पिचासी पद जो है बढ़ा दिए गए हैं। इससे मेरिट पर इफेक्ट जरूर पड़ेगा। मैंने आज से 12 दिन पहले आपको बता दिया था कि लगभग 600 पदों पर ध्यान रखना बढ़ोतरी होने वाली है, 600 पदों पर वृद्धि होने वाली है, तो मैंने आपको बताया भी था। ये देखिएगा कि आज से लगभग मैंने 12 दिन पहले आपको बताया था कि कुल पद मैंने आपको बताए थे 2730 थे जो आपके विज्ञापन के साथ में आए थे, और मैंने कहा कि पदों में बढ़ोतरी की संभावना 600 प्लस पदों की है, और 600 प्लस पद तो मतलब लगभग छह सौ पिचासी जो पद है ये बढ़े हैं अपने। और मैंने ये भी कहा था यहाँ पर 3330 प्लस पद हो जाएंगे तो 3415 पद, मतलब पिचासी जो पद है वो अपने 600 से ऊपर गए हैं। तो 600 प्लस का आंकड़ा मैंने बताया था, 600 प्लस ऊपर जाएगा, आज से 12 दिन पहले ही ये बात बता दी थी, ठीक है। तो अब इससे अपने इफेक्ट क्या पड़ सकता है, मेरिट पर क्या इफेक्ट पड़ सकता है? तो मेरिट पर इफेक्ट ये पड़ सकता है कि हो सकता है कि जिनके मतलब पहले मैंने बताए थे 90 क्वेश्चन जो है जनरल के लिए है, तो हो सकता है 90 क्वेश्चन और हो सकता है कि कोई एक आधा क्वेश्चन कम भी हो जाए। मतलब हो सकता है कि एक या दो क्वेश्चन जो है वो कम हो जाए। पहले जनरल 90 पर था तो अब हो सकता है 88 या 89 जो क्वेश्चन जिसके सही हैं उन्हें ध्यान रखना कि कॉल आए, ठीक है। मतलब आप टाइपिंग टेस्ट के लिए एलिजिबल हो जाओ, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो आज का आपको सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट अपने इसी प्रकार से जो भी अपडेट होंगे उन्हें लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।